कि कि हेलो फ्रेंड्स यह हमारी मॉडल हैं आज हम इनका फेशल कर रहे हैं यह फेशल है मुलक्न अर्गन याल का कि यह मैं ऀसके शिक स्टेप्स हैं आपको दिखाती हूं यह हमारा मुरकर नर्गरनॉल क्लिंजर सेकंड हमारा आएगा स्क्रब ये देखे ये स्क्रब है थर्ड हमारा है क्रीम मुरकर नर्गरनॉल फेशिल क्रीम ये जैल है ये हमारा जैल के साथ में एक पैक है और उसके बाद में हमारा सिरम है मैं आपको आपको जल्ट भी दिखाती हो और साथ में इसका आपको जल्ट भी दिखाती हो यह मैंने क्लिंजर लिया है और इनके फेस पे अच्छे तरह पैलाते हुए पहले लगा दिया है आप पानी का हाथ लगाएंगे और अच्छे से इनको मसाज देंगे क्लिंजर में कमसे कमसे 8-10 मिनट की मसाज देनी चाहिए फेशल में पूरा नेक से ओपर को तरफ ले जाते हुए चिन पे एक फिंगर नीचे एक फिंगर ऊपर कैंची की तरह चलाते हुए यह अपर लिप्स हम कर रहे हैं अपर लिप्स के बाद आईस पे रांड रांड और औ यह देखिए आप पूरी आइस पे अच्छे से कीजिए पुरा नोस क्लीन अपर लिप्स पे पूरा सी बनाते हुए यह देखिए आप इस तरह से थोड़ा उनके हेट को दबाते हुए पुछ करेंगे आराम राम से ताकि रिलेक्सिंग फील हो फेशियल हम हमेशा पीछे ही खड़े होके करते हैं ताकि सारे स्टैप पीछे से करेंगे तो कम से कम जो हमारी सकन है वो उपर की तरव स्टैच होती है यह देखिए इस तरह से आईब्रो को अच्छे से करते हुए नीचे हाथ लाएंगे, नेक में लाएंगे, फिन नेक से उपर ले जाएंगे, यह हमारा फाजर स्टैब हुआ, दस से बारा मिनिट का, बहुत अच्छे से क्लिन कीजिएगा, पूरा कहीं रहना जाएंगे, ब्लकुर अच्छे से क्लिन करना चाहिए, अब हम ले रहे हैं, मुरक्कर नरगन ऑईल का स्क्रब, इसके अंदर मुरक्कर नरगन ऑईल जो होता है, बहुत स्किन के लिए अच्छा होता है, यह हमने स्क्रब लिया है, अभी सर्दियां को टाइम चल रहा है, तो गाइट साब लोग ज्यादा टाइम नहीं करेंगे स्क्रब को, सिरफ बहुत लाइठ हाथ से ही, सिरफ फिंगर फिंगर से ही, आप इसको कीजिएगा, क्योंकि इसकी थोड़ी ड्राय हो जाती है, तो आज प्रॉलम होती है उसमें और मड़ी भी जयादा टाइट हाथ से करेंगे तो जलन भी होने लग जाती है, बहुत सफ्था हाथ हो से आप इसको कीजिए, नोस की डैड इसकी निकालिए, आए, फोरहेड की निकालिए, फोरहेड टोड़ा ब्लैक ब्लैक होजाता है, आइस पे बहुत ही लाइट आठ से स्पूद्ली चलाते हुए अब पर लिप्स पे नेक्ट पे अच्छे से अब देखें मैं किस तरह से कर रही हूँ नोस पे हम थमसे करते हैं इस तरह से ये देखिए मैंने दोनों फिंगर से किया नोस की साइड में हम थमसे करते हैं साइड से चिक्स पे हम फिंगर फिंगर साथे अटेच करेंगे खाली ये देखिए मैंने फिंगर की थाम को यूज किया इस तरह से आप बिल्कुल लाइट हाथ से और सब एक ही वार पानी का टच लेंगे अब आप इसको क्लीन करेंगे और क्लीन बहुत अच्छे से करना होता है ताकि हमारे जो स्क्रब के दाने हैं वह सारे निकल जाएं क्योंकि हमारा इसके बाद में क्रीम आती है क्रीम को हम टाइट हाथ से करते हैं तो जो इसक्रब के दाने रह जाते हैं वह हमारे इसकिन पे चुबने लग जाते हैं इसका बहुत यह अच्छा रिजल्ट है अब यह मेरा तीसरा है स्टैप मुरकन अर्गन ओयल का फिशिल क्रीम इसको आप अपने पाम पे ले लीजिए और उसको अच्छे से फैलाते हुए पूरे फेस पे लगाईए क्रीम में हम थोड़ा टाइट ही हाथ देंगे ज्यादा टाइड नहीं जितना इसक्राइट नहीं है इनको ठीक लगे आपकी कस्टमर को जितना आप ठीक लगे उनकी एसकी अकॉर्डिंग 16 से 25 साल तक हम लोग नॉर्मल हाथ रखते हैं 25 से 40 तक आप थोड़ा टाइट हाथ रखेंगे और 40 के बाद में थोड़ा और हार्डली हाथ कर सकते हैं यह फेशिल क्रीम है तो क्रीम को हम कम से कम 15 मिनट करेंगे वैसे भी सर्दियों का टाइम है क्रीम हमारी स्किन बहुत खाती है बहुत स्किन के अंदर ही चली जाती है यह हमारा जैल आ गया है बहुत अच्छा जैल है स्किन के लिए और इसके अंदर मुरकर ना लगा नहीं कि छोट चोटे बीड्स पिट रहे हुए यह देखे मैं आपको दिखाती हूँ आप देख पा रहे होंगे रैड रैड से हैं इनको पंच करके स्किन के ऊपर ही मिक्स करके लगाई है जैल को हम इसकिन के अंदर एक्जॉब कर देंगे बिल्कुल और पानी का टच नहीं देंगे इसमें हम आप सिर्फ जैल से मसाज कीजिए बिल्कुल पानी का टच इसमें नहीं देना है आपको यह पान से साथ मिनट करना है आप देखिए बिल्कुल फेस हुग गया है फेस को सुखाते हुए अब यह पैक लगाएंगे इस तरह से आप डॉट-डॉट में पैक लेके सारा फैला लीजिए पैक को ओपर की तरफ ले जाएंगे आप ब्रशे भी लगा सकते हैं मैं थोड़ा फिंगर लगा फिंगर से ही कमफोडिबल हूँ तो मैंने फिंगर से ही लगाया है ब्रशे भी बहुत अच्छे से पैक पैल जाता है तो यह हमारा है मुरक्कर नर्गन और नॉल का फैशल मैंने पैक लगा दिया है पैक के बाद में हमारा अब आएगा पैक को आप सोखने दीजिए दसे बारा मिनट पंदरा मिनट पंदरा मिनट तो खास कर लगा यह नहीं और उसके बाद में हमारा एक सिरम है इसका वो लगा दीजिए और यह है मुरक्कर नर्गन और नॉल का फैशल सिक्व स्ट्रेप पला बहुत अच्छा रिजल्ट है में